आप देख रहे हैं खबर उत्तर प्रदेश चनपद मौ की नगर के शाही कट्रास्थित तिब्या हॉस्पिटल एवं फिजियो थेरपी सेंटर पर निशुल्क स्वास्थि परीक्षन एवं दवा वित्रन का आयोजन किया गया शिविर में असी मरीजों का स्वास्थि परीक्षन हुआ एवं मरीजों को पांच दिन की दवा मुफ्ट दी गई शिविर में सास एवं दमाजोडों में दर्ड महिलाओं से संबंधित बीमारियों आदी की जाच डॉक्टर एस्खालिद एवं डॉक्टर आफ्रीन ने किया डॉक्टर एस्खालिद ने बताया कि आजकल सास से संबंधित समस्या हर उमर के लोगों में तेजी से हो रही है जिसका मुख्य कारण मौसम में बदलाव असंतुलित खानपान एवं गलत दिन जर्या है अगर हम अपने खानपान व्यायाम और समय से उठने का ध्यान रखे तो बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं अधिक उमुके लोगों को बचाव के लिए समय समय पर जाच भी कराते रहना चाहिए डॉक्टर आफरीन ने महिलाओं का स्वास्थे परीक्षन किया डॉक्टर एस्खालिद ने बताया कि ऐसे कैम्प करने का मकसद ऐसे बीमार मरीजों तक जो पैसे के अभाव में इलाज नहीं करा पाते उन तक अच्छा स्वास्थे पहुचाना है समय समय पर अलग-अलग महलों में मुफ्ट कैम्प का आयोजन किया जाएगा एवं अजहाई लोगों की मदद होती रहेगी च्या संदेज देना चाहते हैं कि आप लोग जिनको जिनको नियुक्ती प्रमार्शा तर्विला है शरकार ने जो जिमारी दी है जो हमारे कर्तब हैं उनको नियुक्त और इमांदारी प्रवग शरकार का कामों की जगए-जगए पसंद्शा और लोगों उतर जन्जन तक की पूचे बहुत बहुत जन्देवाद थिक्त पारिस नियुक्त बंगना रादो पारिस नंगर पारिस नंगर बाल एंद चूहं झाल जाए स마um जाए झाल, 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 झाल.